हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल इन्वेस्टमेंट के बाजार पर। दोस्तों आज 16 अगस्त का दिन है। आज saraswati saree depot ipo का allotment यहाँ पर अपने को आता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो के अंदर हम पूरी आपको प्रोसेस बताएंगे कि कैसे आपको allotment चेक करना है। इसके अलावा कुछ और भी तरीके हैं जिनके थ्रू आप अपना allotment ईजिली चेक कर सकते हैं। तो सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर जानने को मिलेगा, तो एंड तक वीडियो में बने रहिएगा। टाइमिंग पर बात करेंगे कि कितनी बजे तक बेसिकली allotment आउट होता हुआ देखने को मिलेगा और क्या करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 16 अगस्त का सुबह 12 बजे का। तो बिना किसी तरीके वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए अपने एडवाइजर की सलाह लेकर ही किसी आईपीओ में apply अवॉइड करें। शुरुआत करें saraswati ipo के साथ, तो बेसिकली saraswati ipo को तो सब अब आज कह सकते हैं allotment फाइनलाइज हो जाएगा। उसके बाद मंडे से इंट्राज बिल्डिंग का आईपीओ ओपन होगा, उस पर ऑलरेडी डिटेल वीडियो आ चुका है, तो वो जाकर आप जरूर चेक करें। उसके बाद ओरिएंट टेक्नोलॉजीज 21 तारीख से ओपन होगा, तो अगले हफ्ते में भी आप कह सकते हैं काफ़ी अच्छे आईपीओज यहाँ पर आते हुए देखने को मिलेंगे। saraswati ipo की बात करें तो 160 करोड़ का कुल मिलाकर ये इशू था जिसका allotment आज आउट होगा। टाइमिंग की अगर बात करें तो मोस्ट प्रोबेबली रात को 8 से 10 के बीच में आपको allotment देखने को मिल जाएगा। और अगर इस टाइम पर allotment नहीं आता है तो अगले दिन आपको सुबह सुबह allotment देखने को मिल जाएगा, इसलिए 8 से 10 के बीच में ही चेक करें। जो लोग अभी चेक कर रहे हैं मैं ये कहूँगा ना चेक करें अभी, डेफिनेटली अभी आपको allotment नहीं मालूम पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। लिस्टिंग यहाँ पर ट्यूसडे को होगी और आपके रिफंड्स मंडे को आएंगे। तो रिफंड्स पर काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं, इसलिए बता देता हूँ रिफंड्स मंडे को ही आएंगे। सैटरडे संडे बैंक हॉलीडे रहता है इस वजह से। बाकी यहाँ पर अगर बात करें अपन दोस्तों allotment chances की, तो 55 टाइम्स का टोटल सब्सक्रिप्शन था रिटेल के अंदर, यानी कि हर 55 इन्वेस्टर्स में से एक इन्वेस्टर को इस आईपीओ का allotment मिलेगा। तो one the one who is very lucky will get the allotment. जो बहुत ज़्यादा लकी होगा उसी को इस आईपीओ का allotment मिलेगा, इसलिए ज़्यादा आप होप्स ना रखिएगा इस आईपीओ के साथ। बाकी यहाँ पर अगर अपन बात करें allotment website की, तो बिग शेयर सर्विसेज की वेबसाइट पर आईपीओ का allotment आता हुआ देखने को मिलेगा। उससे पहले ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो बहुत बड़ा उलटफेर ग्रे मार्केट प्रीमियम में हुआ है। जो ग्रे मार्केट प्रीमियम 62% पर ट्रेड कर रही थी, वहां से 50% का फॉल अपने को ग्रे मार्केट प्रीमियम में देखने को मिल रहा है। जी हाँ, 30% पर ग्रे मार्केट प्रीमियम आता हुआ देखने को मिल रहा है। एक बड़ा फॉल, काफ़ी टाइम बाद इतना बड़ा फॉल इसमें आता हुआ देखने को मिला है। रीज़न की बात करें तो रीज़न है दोस्तों क्यू आई बीज का कम पार्टिसिपेशन। जी हाँ, क्यू आई बीज ने मस्त 64 गुना ही भरा था, जिसके चलते आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, इतना ग्रे मार्केट में फॉल आया, क्योंकि प्रीवियस जो आईपीओ था फर्स्ट क्राई, उसमें क्यू आई बीज ने 25,000 करोड़ से भी ज़्यादा लगाया। इसके चलते जो ग्रे मार्केट प्रीमियम थी वो 2% से 40% पर पहुंचती हुई देखने को मिल गई। तो ये डेफिनेटली क्यू आई बीज का पार्टिसिपेशन काफ़ी ज़रूरी होता है आईपीओ के अंदर। बाकी यहाँ पर अगर बात करें अब allotment प्रोसेस की, तो एकदम बेसिक सिंपल सा प्रोसेस है। Big share ipo allotment status Google पर आपको सर्च करना है। जी हाँ, I repeat, big share ipo allotment status Google पर सर्च करें। उसके बाद यहाँ पर ipo allotment status की लिंक आएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद या तो आप सर्वर 1, सर्वर 2 या फिर सर्वर 3, इन तीनों में से कोई से भी सर्वर पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, जी हाँ, एक ऐसा पेज ओपन होगा जहां पर आपको अपनी कंपनी सेलेक्ट करनी है। जी हाँ, जैसे आप इस ड्रॉप डाउन बटन पर जाएंगे, यहाँ पर कंपनीज लिखी हुई आ जाएगी बहुत सारी। इसमें से आपको अपनी जो आईपीओ saraswati saree, ये आपको दिखेगा रात को, अभी नहीं दिखेगा, इसलिए आप बता दूं स्टेटस अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर स-, जैसे आपको दिख रहा है ड्रॉप डाउन बटन, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपको अपनी कंपनी सेलेक्ट करनी है तो इन ड्रॉप डाउन जैसे आपको सरस्वती यहाँ पर शो करेगा एंड उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर भी आप देखने को मिल रहा होगा सिलेक्शन टाइप। जैसे आप इस सिलेक्शन टाइप पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको आप कह सकते हैं पैन नंबर डालना होगा अपना। जी हाँ, जैसे आप पैन नंबर डालेंगे, अगर आपके पास पैन नहीं है तो बेनिफिशियरी आईडी या फिर एप्लीकेशन नंबर। उसके बाद यहाँ पर अपना कैप्चा डाल के आप सिंपली अपना allotment चेक कर सकते हैं। तो ये तो बेसिक सा सिंपल सा प्रोसेस हो गया, इसके थ्रू आप अपना allotment ईजिली चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मेथड की बात करें तो मेथड नंबर वन है इसके अलावा एसएमएस। जी हाँ, आपको डेबिट या क्रेडिट का अगर एसएमएस आता है आज रात को तो उस बात का आप ध्यान रखिएगा। अगर सबसे फर्स्ट के सिनेरियो डेबिट, जी हाँ, अगर आपके पैसे कटने का आपको एसएमएस आ जाता है कि आपने इतने रुपए लगाए थे इस आईपीओ में, इतने रुपए आपके कट चुके हैं, तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन allotment लग चुका है। लेकिन ऑन द अदर साइड आपके पैसे आज ही रिफंड आ जाते हैं, वैसे तो आते नहीं है, बट अगर आज ही रिफंड आ गए तो डेफिनेटली आपको allotment नहीं लगा है। तो ये पहला मेथड हो गया। सेकंड मेथड की बात करें तो वो यूपीआई मैंडेट। अगर आपको यूपीआई मैंडेट रात तक रिवोक्ड हो जाता है तो सॉरी टू से आपको allotment नहीं लगा। लेकिन अगर यूपीआई मैंडेट सक्सेसफुल और जो तीनों टिक्स आते हैं, फंड्स विड्रॉन, ipo allotment का एक ट्रिक होता है और एक और टिक होता है, वो तीनों टिक हो गए तो बेसिकली आपको allotment लग चुका है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, यूपीआई रिवोक्ड मतलब allotment नहीं लगा है। इसके अलावा दोस्तों अपनी नेट बैंकिंग हिस्ट्री आप चेक कर सकते हैं। अगर नेट बैंकिंग में ट्रांजेक्शन्स में अगर आप जाकर देखेंगे, अगर वहाँ पर पैसे कटे हुए दिख रहे हैं तो allotment लग चुका है, लेकिन अगर पैसे ऑलरेडी रिफंड्स दिख रहे हैं तो सॉरी टू आपको allotment नहीं लगा है। तो इन तरीकों के थ्रू आप अपना allotment ईजिली चेक कर सकते हैं और यही one of the verifiable and trusted methods है फॉर allotment प्रोसेस। एंड इसके अलावा अगर आपने बीएसई में allotment लगाया तो बीएसई का तो I think सात बजे तक आ ही जाता है, तो बीएसई की वेबसाइट पर जाकर भी आप अपना allotment ईजिली चेक कर सकते हैं। तो इन तरीकों के थ्रू आप अपना allotment ईजिली चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you this video.